हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल अरेन ग्लोरी में और आज की सुड़ों में हम आप लोगों को बताएंगे अगर आपने ऐसा कोशन तो सुना ही होगा कि माली चैनल इसकी तो आप बताईएं किसे किपने गाएं तो दोस्तों अगर आपको योडियों कुछ न आएगी तो प्लीज शुड़ों करिएगा लाइक अब इतकर विच्छोड को सबस्क्राइब और बिला कुछ गाएं और कुछ वोलियां हैं जिनके सिरों की संख्या 35 है तथा फैरों की संख्या 120 है तो बाड़े में कुल कितनी गाएं और मुर्गियां हैं दोस्तों इस कोशन को सॉल्व करने की बहुत से मेथड होते हैं लेकिन यहां पर हम आपको सेफ्स एलिगेशन मेथड से सॉल्व करना बताएंगे दोस्तों आए अपमने कोशन को सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक बार इन सब को क्या माल लेंगी गाएं और एक पार मुर्गियां तो पहले हम गाएं माल लेते हैं तो अगर गाएं माल लेंगे तो गाएं कितनी हो जाएंगी 35 तो यहां प्रमिक देंगे अब हमने multiply 4 क्यों किया क्योंकि जो काउ होते हैं उसके 4 लेक्स होते हैं इसलिए आपने multiply 4 कर दिया जो कितना जाएगा 35 पोर्जा 140 140 अब देखिए अब हम इसको एक बार मुर्गियां माल लेंगे तो जाब मुर्गियां माल लेंगे तो मुर्गियां कितनी हो जाएंगी 35 तो यहां प्रमिक देंगे मुर्गियां equal to 35 multiply 2 अब हमने आपर multiply 2 क्यों किया क्योंकि जो हैं होते हैं उसके 2 लेक्स होते हैं इसलिए हमने multiply 2 कर दिया तो कितना आ जाएगा 35 तूजा 70 तो यहां प्रमिक देंगे 70 तो दोस्तो अब यह गाएं और मुर्गियां का क्या निकल आया लेक्स की संच्छा निकल आई दोस्तो अब हम क्या करेंगे कि इसको एलिगेशन मेथट से solve कर देंगे तो यहां पर गाये का लेक्स कितना आया है 140 तो यहां प्रमिक देंगे 140 और इसके उपर हम गाये लिख देंगे अब देखिए मुर्गियां का लेक्स कितना आया है 70 तो यहां प्रमिकेंगे मुर्गियां कितना आया है 70 तो इसके इचन दिखेंगे 70 दोस्तो अब हमको कोश्चन में दिया हुआ है कि सिरों की संख्या 35 है तथा पैरों की संख्या 120 है तो दोस्तो अभी जो 120 होगा इसको कहां पर लिखेंगे बीच में दिखेंगे तो यहां प्रमिक देंगे 120 दोस्तो हमेसा जो बीच का नंबर होता है इससे एक नंबर बड़ा होता है और एक नंबर छोटा होता है तो दोस्तों अब आई हम इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने को यहां इसमें चोटी संख्या को करेंगे तो यहां पर निख देंगे है इसमें भी करेंगे बड़ी संख्या मेंसे चोटी संख्या को माइनस करेंगे तो 140 और 120 इन दोनों में से बोटी संख्या कौन सी है 140 है तो अगर 140 में से 120 माइनस करेंगे तर कितना आएगा 20 तो यहां परण दिभिएंगे तो कितना हो गया 50 दिभिएंटी दोस्तो इसका मतलब कि गायों के सिर की संख्या कितनी हो जाएगी 50 क्योंकि गायों के नीचे क्या लिखा हुआ है 50 लिखा हुआ है इसलिए गायों के सिर की संख्या हो जाएगी 50 और मुर्गियां के सिर की संख्या हो जाएगी 20 क्योंकि यह हो जाएगी 20 दोस्तों अब आई हम अपने आंसर को चेक करते हैं कि जो हमारा आंसर है वो करेक्ट है आफे रांग है तो दोस्तों इसको पैचाने की में सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अगर हम इन दोनों को प्रस करेंगे तो क्या सिरो की संख्या के बराबर होगा 35 आएगा नहीं आएगा इससे जादा हो जाएगा तो दोस्तों अब आई हम इसको काट देते हैं जिससे हमारा जो नंबर है वो चोटा हो जाएगा तो दोस्तों अब ये दोनों नंबर किससे तो कि यह तो फिस्टी का आजा की इन दोनों का आजा करीये या फिर तो से डाइट देने का मतलब ही होता है उसका आधा तो दोस्तोह अद देखिये यह तो अगर हम इन दोनों को प्लस करेंगे तो यह 35 हो जाएगा क्योंकि देखिए 5 को भूल जाएए तो 20 प्रस्ट कितना हो गया 30 और 5 को प्लस कर दीजिए 35 तो दोस्तों आप देखिए हमने 0 की संख्या तो निकाल ली अब आएए हम लक्स की संख्या निकाल लेते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि देखिए गायां के सिर 25 को मिल्टीप्लाइए 4 में करेंगे क्योंकि मैंने कünden वों को इसनिए हम 4 को आप देखिए दूस्तो आप डेखिए कितना आ गया हंडड़ आ गया और 20 आ गया तो अगर हम इंदोनों को प्लस करेंगे तब कितना आएगा 120 एगा तो यहाँ पर क्या है 120 है इसलिए जो अगरा आंसर है वो correct होगा सही होगा आई देखते हैं आपना next question एक जंगल में गवाले गायों को चरा रहे थे यदि इनके सीरों की संख्या 30 है तथा पैरों की संख्या 96 है तो पुल कितने गवाले और गाये हैं दोस्तों इस कुछन को भी उसी तरह से सवाफ करेंगे जिस इसके लिए सबसे पहले हम सबको क्या मानेंगे गाय मानेंगे उसके बाद हूँ यहां पर देंगे मिल्टिपलाइऑ 4 , तो सब्सक्राइब budgets 4 होते हैं तो तो जब हम ग्वाले मालेंगे तब ग्वाले कितने हो जाएंगे 30 क्योंकि हम सभी के लेख कितने होते हैं इसलिए हम मृटिप्टाई 2 कर देंगे एक क्यों जाएगा 32 जा 60 तो यहां पर लिख देंगे 60 तो दोस्तों अब यह गायों और ग्वाले का क्या निकल आया लेक्स की संख्या निकल आई दोस्तों अब हम इसको स्वाउट कर देंगे तो गायों का कितना है 120 तो पहले हमें 20 और ग्वाले का कितना है दो ग्वाले का 60 है तो इसके नीचे हम देंगे 60 अब हम इसको स्वाउट करेंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि बड़ी संख्या में से चोड़ी संख्या माइनस करेंगे तो अगर हम 96 में से 60 माइनस करेंगे तब कितना आएगा? 36 तो यहाँ प्रम लिख देंगे 36 और अगर इसमें यह मही करेंगे बड़ी संख्या में से चोड़ी संख्या को माइनस करेंगे तो हम अंडे 20 में से 96 मैंनुस करेंगे तब कितना आएगा 24 आएगा तो यहाँ पर हम लिख दिरिंगे 24 तो कितना आगया 36 जिसके 24 जिसके 24 मिस कि गायों के जो सिर है इसकी संख्या कितनी हो जाएगी 36 हो जाएगी क्योंकि जो गायों के नीचे जिखा हुआ है यहाँ पर 36 और ग्वाले के सिर के संख्या कितनी हो जाएगी 24 क्योंकि ग्वाले के नीचे जिखा हुआ है 24 24 दोस्तों अब आए हम अपने आंसर को चेक करते हैं पिर जो हमरा आंसर है और ख़या रांग है ग्या तो इसके लिए हम यह नहीं इसको काट डिया बनान चाहँ गालो है तो आए टे यहां लिख देंगे अभ जम से मिनस करेंगे आप जिक्स को ता लेंगे नोगे तो 16 हो जहीं अब यहां पर कितना जाएगा दिखें दूए अब 12 तो दूस्तों में अगर हम इन दोनों को प्लस करेंगे ताब शीरो की संखर के बराबर हो जाएगा 30 आ जाएगा क्योंकि आप 8 को अब 2 को भूल जाएए तो 10 प्लस 10 कितना होगे 20 और 20 प्लस सब्सक्राइब 28 और इस डू है इसको प्लस कर देजिए 30 आ गया तो दोस्तों हमने शुरू की संख्या लिखा ली अब आईए हम लक्स की संख्या लिकाल लेते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे देखिए गायों पर जो सिर्की संख्या हों कितनी है 18 है तो अगर 18 x 4 करेंगे तब कितना आएगा 18 x 4 जा 72 गुवाले के सिर्की संख्या कितनी है 12 तो अगर हम 12 multiply 2 कर देंगे तब कितना आ जाएगा 24 आजाएगा तो अगर हम 72 प्लस 24 करेंगे तब कितना आएगा 96 आएगा तो यहां पर क्या है 96 है इस्ता मतलब कि हमारा आंसर सही होगा आई देखते हैं एक नप नेक्स्ट कोशन किसी पार्क में टेंपो और कारों की संख्या 60 है और इनके पहियों की संख्या 208 तो पार्क में कुल कितने टेंपो टेंपो मैं और यहां हैं दोस्तों इस कुछन को सौल करने के लिए भी हम विल्कुल पही करेंगे, दोस्तों पहले हम क्या करेंगे, कि इन सभी को पूरा टेमपो माल लेंगे, और उसके बाद इन सभी को पूरा कार माल लेंगे, तो पहले हम टेमपो माल लेंगे, तो हमारे टेमपो कितना हो जाएंगे, 60 हो जाएंगे, 60, multiply 3, दोस्तों अब multiply 3 क क्यों करेंगे क्योंकि जो अटो होते हैं उसमें 3 होते हैं इसलिए मुल्टिप्लाइम 3 कर देंगे तो कितना आ जाएगा 63 जा 180 180 आ गया अब हम इस पूरा कार को माल लेते हैं कारों तो अगर कार को माल लेंगे तो 60 जाएगा और 60 आए 4 अब मैं तिप्लाइब 4 क्यों करेंगे क्योंकि सिक आ होता है इसमें 4 वील्स होते हैं इसलिए फॉर कर देंगे तो कितना आ जाएगा 64,240 तो दोस्तो अब देखें हम आ निकलकर आ गया अब हम इसको सॉल्फ कर देंगे तो आइए सॉल्फ करते हैं तो टेम्पू तो अब देखें अब टेम्पू का कितना आया है 180 तो इसके नीचे निप देंगे 180 अब देखें कालों है इसका कितना आया 240 तो इसके नीचे निखेंगे 240 दोस्तो अब हमारे कोश्ण ने दिया हुआ है कि इनके पईयों की संच्छा कितनी है 208 है तो जो 208 होगा इसको कहां पर लिखेंगे बीच में लिखेंगे 200 एफ दोस्तो अब हम इसको सॉल्फ कर देंगे तो साफ करने के लिए बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करेंगे तो अगर 220 में से 208 माइनस करेंगे तो अगर हम 208 में से 180 माइनस करेंगे तो कितना आएगा 28 आएगा तो यहां पर लिख दिया 28 तो दोस्तो अब कितना आगया 32 रेस्यों 28 तो यह क्या होगा यह गाडियों की संख्या होगी मेंस कि टेंपू के संख्या कितने हो जाएगी 32 और गालों के संख्या कितने हो जाएगी 28 दोस्तो अब अगर हम इन दोनों को प्लस करेंगे तो गालियों के संख्या के बराबर हो जाएगा 60 हो जाएगा क्योंकि इन दोनों को प्लस कर देंगे तो 60 आज आएगा देखिए आ आप 2 को फूल जाए और 8 को फूल जाए तो 30 20 कितना हो गया 50 और 50 प्लस 8 कितना हो गया 58 और यह जो टू है इसको प्लस कर दी जो 60 आ जाएगा तो यहां पर क्या है 60 है तो दोस्तों अगर आपके योडियों पसंद आई होगी तो प्लीज शुड़ करिएगा लाइक अब अब बिल आपकों रिप्स करें जिस्साब को मेरी अरेक न्यूव वीडियो के नोटिफिकेसन सबसे पहला आज तक पौस सके एक तो दोस्तों मेलते हैं आपनी अगरी वोड़ों में तब तक के लिए मेले सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जया हिंद जय भारत